ये खबर आपके दिल को छू जाएगी और आपकी आंखों से भी आंसू छलक जाएंगे, क्योंकि ये खबर है एक Hairdresser और एक customer की। आपको बता दें कि अमूमन आप भी बहुत बार बाल कटवाने जाते होंगे, आपने भी कोई ना कोई Hairdresser ज़रूर रखा होगा, लेकिन क्या कभी Hairdresser ने आपसे इतना प्यार किया है जितना प्यार इस Hairdresser ने अपने customer को किया? आपको बता दें कि Hairdresser के पास एक customer जो है वो बीते 10 सालों से जा रहा है। अब वो customer ही नहीं, वो उसका दोस्त भी बन गया है, लेकिन जो उसका customer है वो कैंसर पेशेंट है, वो कीमोथेरेपी से गुजर रहा है। आप भी जानते हैं कि इस थेरेपी के बाद आप लोगों के यानी कैंसर पेशेंट के बाल झड़ना शुरू हो जाते हैं और बहुत से लोग ऐसा सोचते हैं कि रोज़ रोज़ अपने बालों को गिरता देखना अपने सामने, आप भी जानते हैं कि बाल जो है वो इंसान की खूबसूरती में चार चांद लगाते हैं और बाल एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं हमारी पूरी पर्सनालिटी में। लेकिन जब आप रोज़ रोज़ अपने बालों को गिरते हुए देखेंगे, कहीं ना कहीं आप एक डिमोटिवेट हो जाएंगे। तो कैंसर पेशेंट भी कुछ इसी तरह से होते हैं। जब वो इस थेरेपी से गुजरते हैं और रोज़ रोज़ जब वो थेरेपी के लिए जाते हैं तो उनके बाल कमज़ोर होना शुरू हो जाते हैं और शरीर से उनके बाल गिरने लगते हैं। तो इसीलिए आपको बता दें कि ये customer जो है यानी ये बाल कटवाने वाला अपने Hairdresser के पास, जिसके पास बीते 10 सालों से जा रहा था, उसके पास पहुंचा और उसे कहा कि मेरे बाल भैया तुम पूरे ही शेव कर दो, क्योंकि रोज़ रोज़ जो है मैं तंग आ चुका हूँ इसे जो है गिरता देखकर, इसीलिए मेरा जो आत्मविश्वास है वो टूट रहा है। तो आपको बता दें कि जिस पल में उस Hairdresser ने अपने customer, अपने दोस्त के बाल शेव किए, अगले ही पल में उसने वही अपने बालों में यानी आपको बता दें कि ट्रिमर अपने बालों में मारना शुरू किया। और पहले तो उसे समझ नहीं आया customer को चेयर पे बैठे हुए कि ये क्या हो रहा है, लेकिन जब उसे समझ आया फिर वो रोने लगा। क्या आपने कभी ऐसी दोस्ती एक Hairdresser की और customer की देखी है? आजकल तो अपने साथ छोड़ देते हैं, आजकल तो अपने कदम नहीं चलते, लेकिन ये फिर भी Hairdresser जो अपने customer के साथ चल रहा है। और Hairdresser क्या कहता है? Hairdresser कहता है कि 2 सालों से मैंने बहुत मेहनत से अपने बालों को जो है बड़ा किया था, कभी सोचा नहीं था कि अपने बालों को कटवाऊंगा। अमूमन मुझे बाल बड़े रखने का शौक भी नहीं था, लेकिन मुझे लगा चलो क्यों ना अपने आप के साथ एक एक्सपेरिमेंट कर लिया जाए। फिर Hairdresser अपने बालों को ट्रिम करने के बाद में बोलता है, यानी पूरा गंजा करने के बाद में कहता है कि शायद ये बाल ऊपर वाले ने तुम्हारे लिए ही रखे थे कि जब तुम आओ तुम्हारे साथ इस लड़ाई में मैं भी हिस्सेदार बनूं। अब कई लोग इस खबर को सुनने के बाद और इस फोटोज़ को देखने के बाद सोशल मीडिया पर उसके लिए दुआएं कर रहे हैं कि कैंसर पेशेंट कीमोथेरेपी से गुजरकर जो है जल्द तंदुरुस्त हो। और कई लोग कह रहे हैं कि इस इंसिडेंट के बाद हमारी आंखों में आंसू आ गए। आपको बता दें कि इस वीडियो ने बहुत से लोगों का दिल जीत लिया और लोग कह रहे हैं कि ऐसा हमने कभी नहीं देखा जहां अपने साथ नहीं देते, वहां पर एक Hairdresser जिसके पास आप शायद महीने में एक बार जाते होंगे, दो बार जाते होंगे, साल में 12 से 24 बार चले गए, लेकिन हम तो अपने परिवार वालों के साथ, रिश्तेदारों के साथ हमेशा ही रहते हैं ना। लेकिन ऐसा प्यार कभी किसी ने देखा हो तो हमें भी बताइएगा। एक Hairdresser और उसके customer के बीच का प्यार ये आपको इस तस्वीर में दिखाई दे रहा है।
ये खबर जो है आपके दिल में जो है ज़रूर जगह बना देगी अपनों की भी और जो आपके साथ रहते हैं। इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा टाइम जो है उन लोगों के साथ स्पेंड करें जो आपको प्यार करते हैं, जो आपसे मोहब्बत करते हैं। और ये खबर आपको कैसी लगी एक Hairdresser और customer के बीच का अनोखा प्यार, उनकी भावनाएं, उनकी फीलिंग्स देखकर ज़रूर बताइएगा। और ऐसा नहीं है कि कीमोथेरेपी के बाद पेशेंट ठीक नहीं होते, बहुत से पेशेंट्स ठीक भी होते हैं, लेकिन कैंसर एक ऐसी बीमारी है जिससे लोग डर भी ज़रूर जाते हैं और कहीं ना कहीं उनकी विलिंगनेस भी कम हो जाती है। तो आपने आपने हम इस कहानी के बारे में, इस स्टोरी के बारे में ज़रूर बताना है कि आपको ये स्टोरी कैसी लगी और इनके लिए आपको प्रेयर भी करनी है कि जल्द से जल्द जो ये है ठीक हो जाए और इनके बाल जो है दोबारा वापस ज़रूर आएंगे। यही Hairdresser ने भी कहा कि बाल आते जाते रहेंगे, लेकिन इस लड़ाई में मैं तुम्हारे साथ हूँ और आखिरी दम तक चलूंगा, चाहे बाल कटवा के ही क्यों ना।